हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे replicated gluster कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। सबसे पहले हम लोग दो gluster सर्वर क्रिएट करेंगे और ये दोनों आपस में रेप्लिकेट होगा और हम लोग gluster फाइल सिस्टम को एक्सेस करेंगे, आईपी के थ्रू एक्सेस करेंगे, ताकि हमारा कोई भी नोड डाउन जाए तो उसको हम लोग एक्सेस कर सके आईपी के ज़रिए। यहाँ पे हम लोग एक वर्चुअल आईपी का यूज करेंगे। इसको कॉन्फ़िगर कैसे करते हैं वो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे मैं दो सर्वर को gluster सर्वर क्रिएट करूँगा और इसको एक्सेस करेंगे हम लोग इस नोड से एक्सेस करेंगे। तो इसका मैं आईपी चेक करा देता हूँ पहले। आईपी है, इसका आईपी 104 है और इसका आईपी 105 है। तो हम लोग पैकेज डाल लेते हैं पहले। तो सबसे पहले हम लोग चेक कर लेते हैं gluster का रिलीज वर्जन। तो यहाँ पे रिलीज वर्जन हमारा है gluster 9 है, ठीक है। दूसरे सर्वर में भी चेक कर लेते हैं, यहाँ पे भी हमारा 9 है। अब हम लोग पैकेज इंस्टॉल कर देते हैं। दूसरे वाले सर्वर पर भी इंस्टॉल कर देते हैं। ये हमारा इंस्टॉल हो गया। अब हम लोग GlusterFS का पैकेज डाल देते हैं। अब हम लोग दूसरे वाले सर्वर पर भी इंस्टॉल कर देते हैं। ये हमारा दोनों सर्वर पे इंस्टॉल हो गया पैकेज। अब हम लोग फायरवॉल पे पोर्ट अलाउ कर देते हैं, दूसरे वाले सर्वर पे भी कर देते हैं। अब हम लोग फायरवॉल की सर्विस को रीलोड कर देते हैं।
दूसरे वाले सर्वर पे भी कर देते हैं। अब हम लोग gluster की सर्विस को स्टार्ट कर देते हैं और एनेबल कर देते हैं। दूसरे वाले सर्वर में भी कर देते हैं। उसके बाद आपको एक माउंट पॉइंट क्रिएट करना होगा, तो मैंने पहले से क्रिएट करके रखा है, वो मैं चेक करा देता हूँ आपको। D F hyphen S T. तो यहाँ पे देखिए एक माउंट पॉइंट मैंने पहले से क्रिएट करके रखा है, इस सर्वर पे भी क्रिएट करके रखा है, ठीक है। अब हम लोग दोनों सर्वर को पेयर कर देते हैं। तो उसके लिए कमांड होती है gluster पीयर प्रोब, उसके बाद यहाँ पे नोड का नाम, तो यहाँ पे दूसरे नोड का नाम डाल देते हैं नोड टू। ये हमारा पीयर हो गया। अब हम लोग पीयर का स्टेटस चेक कर लेते हैं। तो कमांड होती है gluster पीयर स्टेटस। तो यहाँ पे आपको दूसरे नोड का होस्ट नेम नज़र आएगा और यहाँ आपको कनेक्टेड नज़र आ रहा है स्टेटस में। अब हम लोग एक सब डायरेक्टरी क्रिएट कर लेंगे माउंट पॉइंट के अंदर में, उसको हम लोग रेप्लिकेट के लिए यूज करेंगे। M K D I R hyphen P storage, इसके अंदर में हम लोग एक क्रिएट करते हैं सब डायरेक्टरी रेप वॉल वन के नाम से हम लोग क्रिएट करते हैं। दूसरे वाले सर्वर में भी क्रिएट कर देते हैं। अब हम लोग रेप्लिकेट के लिए वॉल्यूम क्रिएट कर देते हैं। तो कमांड होती है gluster volume create, उसके बाद यहाँ पे नाम डालना पड़ेगा आपको, तो यहाँ पे नाम डाल देते हैं रेप वॉल वन। यहाँ पे आप नाम कुछ भी डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हम लोग रेप्लिका क्रिएट करेंगे, तो यूज करेंगे हम लोग रेप्लिका। हमारे पास दो सर्वर है, तो यहाँ पे हम लोग दो यूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें नोड के साथ फाइल सिस्टम का पाथ देना पड़ेगा, नोड वन और फाइल सिस्टम का हमारा पाथ है। उसके बाद यहाँ पे नोड टू का डालना पड़ेगा।
इंटर कर देते हैं, यहाँ भी यस कर देते हैं। अब हम लोग स्टेटस चेक कर लेते हैं। तो कमांड होती है gluster volume स्टेटस, ये स्टार्टेड नहीं है तो इसको हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। उसको यहाँ पे नाम डालना पड़ेगा, किस नाम से हम लोग क्रिएट किए, रेप वॉल वन से। ये हमारा स्टार्ट हो गया। अब हम लोग स्टेटस चेक कर लेते हैं दोबारा। तो यहाँ पे देखिए दोनों हमारा शो हो गया, नोड वन का भी और नोड टू का भी। अब हम लोग वॉल्यूम इंफॉर्मेशन भी देख लेते हैं। तो कमांड होती है gluster volume इन्फो। तो ये हमारी वॉल्यूम की नेम रही, टाइप हमारा रेप्लिकेट हो गया, ये वॉल्यूम आईडी होगी, स्टेटस हमारा दिखा रहा है स्टार्टेड में। उसके बाद यहाँ पे ये ब्रिज के डिटेल्स दे रहा है। अब हम लोग पूल लिस्ट भी देख लेते हैं। तो कमांड होती है gluster पूल लिस्ट। ठीक है, यहाँ पे दूसरा नोड का डिटेल्स आ गया और कनेक्टेड दिखा रहा है। अब हम लोग दूसरे नोड में भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला नोड का डिटेल्स आ गया और यहाँ पे हमें कनेक्टेड दिखा रहा है। अब हम लोग क्लाइंट पे GlusterFS की पैकेज डाल के हम लोग चेक करेंगे। तो यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं पैकेज। ये पैकेज आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी। ये हमारा पैकेज इंस्टॉल हो गया। अब हम लोग नॉर्मल माउंट करके चेक कर लेते हैं। उसके बाद हम लोग वर्चुअल आईपी से माउंट करके चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लेते हैं। तो कमांड यूज करते हैं एम के डी I R. उसके बाद आपको यहाँ पे किस नाम से माउंट कराना है, तो हम लोग कर देते हैं रेप वॉल। अब हम लोग माउंट करते हैं। तो कमांड यूज करते हैं mount hyphen T gluster F S.
उसके बाद यहाँ पे नोड की डिटेल्स आएगी, कौन से नोड से आपको माउंट करना है। आप चाहे तो नोड वन से भी कर सकते हो, नोड टू से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग नोड वन से कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम की डिटेल्स आएगी। तो हमारे वॉल्यूम का नाम क्या है, रेप वॉल वन। उसके बाद हमारा डायरेक्टरी इंटर कर देते हैं। ये हमारा माउंट हो गया। अब हम लोग वेरीफाई कर लेते हैं, D F hyphen S T. तो ये देखिए हमारा ये माउंट हो गया। अब हम लोग इसके अंदर चलते हैं, सी डी। अब हम लोग इसके अंदर में कुछ डेटा डाल देते हैं। अब चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन फोल्डर बनाया है, ठीक है। अब हम लोग चेक करते हैं सर्वर पे। तो पहले नोड पे चलते हैं, सी डी स्टोरेज, यहाँ पे रेप, यहाँ पे एल एस करते हैं। तो ये देखिए हमारे ये तीन फोल्डर यहाँ पे आ गए। अब हम लोग दूसरे सर्वर पे चलते हैं, नोड टू पे, सी डी स्टोरेज रेप, यहाँ पे एल एस करते हैं। तो देखिए ये तीनों फोल्डर हमारे यहाँ पे आ गए। अब हम लोग क्या करते हैं, एक नोड को डाउन करते हैं। तो एक नोड को डाउन करने से हमारे यहाँ पे क्या होगा, इस माउंट पॉइंट को हम लोग को दोबारा माउंट करना पड़ेगा। हम लोगों ने क्या किया है, नोड वन से माउंट किया है, यहाँ पे हमें नोड टू से माउंट करना पड़ेगा। डेटा हमारा कहीं नहीं जाएगा। तो मैं चेक करा देता हूँ पहले आपको। तो नोड वन को बंद करते हैं। अब हम लोग दोबारा चलते हैं क्लाइंट पे, यहाँ पे एल एस करते हैं। ये देखिए हमारा ये एक्सेस नहीं हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें नोड टू से माउंट करना पड़ेगा, तो वो भी मैं चेक करा देता हूँ। सी डी होम पे चलते हैं, अनमाउंट करते हैं। ये हमारा अनमाउंट हो गया। अब दोबारा हमें नोड टू से माउंट करना पड़ेगा। ये हमारा माउंट हो गया। अब हम लोग वेरीफाई कर लेते हैं। अब हम लोग डेटा भी वेरीफाई कर लेते हैं, सी डी।
तो ये देखिए डेटा हमारा कहीं नहीं जाएगा, लेकिन हमें ये मैनुअल करना पड़ रहा है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, क्लाइंट को एक वर्चुअल आईपी देंगे ताकि हमारा कोई भी नोड डाउन हो तो हमारा वो एक्सेस होता रहे। अगर हमारा नोड वन डाउन हो तो भी हमारा वर्चुअल आईपी के थ्रू वो एक्सेस होगा माउंट पॉइंट। अगर नोड टू डाउन हो तो फिर भी हमारा वो एक्सेस होता रहे। तो उसको कैसे क्रिएट करते हैं वो भी मैं बता देता हूँ। तो पहले हम लोग नोड वन को ऑन करते हैं। ये हमारा नोड वन आ गया। अब हम लोग दोनों सर्वर पे कीपअलाइव पैकेज डालेंगे, तो इंस्टॉल कर देते हैं। इस पे ऑलरेडी इंस्टॉल है। अब हम लोग दूसरे सर्वर पे डालते हैं, इस पे भी इंस्टॉल है। अब हम लोग कीपअलाइव सर्विस को स्टार्ट कर देते हैं और अनेबल कर देते हैं। दूसरे वाले सर्वर पे भी कर देते हैं। अब हम लोग कीपअलाइव के कॉन्फ़िगरेशन फाइल पे चलते हैं। सी डी ई टी सी, इसके अंदर आपको मिलेगा कीपअलाइव। यहाँ पे एल एस करते हैं। इस फाइल का हम लोग बैकअप लेते हैं। सी पी कीपअलाइव, उसको यहाँ पे कीपअलाइव, इसको हम लोग बी के पी कर देते हैं। अब हम लोग ट्रंकेट कर देते हैं कीपअलाइव। उसके बाद हम लोग अपना कॉन्फ़िगरेशन डालेंगे, तो यहाँ पे वी आई keepalived. तो पहला नोड हमारा मास्टर रहेगा, उसके बाद यहाँ पे इथरनेट की डिटेल्स रहेगी, उसके बाद यहाँ पे पेरिटी आपको सेट करना पड़ेगा। तो पहला नोड के लिए हमारा दो सौ पचपन रहा और हमारी वर्चुअल आईपी एक सौ दस रहेगी। अब इसको हम लोग सेव कर देते हैं। अब हम लोग दूसरे नोड पे भी कॉपी कर देते हैं। C P keepalived root, दूसरे नोड का हमारा आईपी है one ninety two one sixty eight fifty six one zero five. इसको हम लोग कॉपी करेंगे E T C keepalived के अंदर में कॉपी करेंगे, इंटर कर देते हैं, यस। यहाँ पे पासवर्ड डालते हैं। ये हमारा कॉपी हो गया। अब हम लोग दूसरे नोड पे चलते हैं। C D E T C keepalived, यहाँ पे एल एस करते हैं, उसके बाद इसको वी आई करते हैं, कीपअलाइव। अब हम लोग दूसरे नोड को बैकअप बनाएंगे, तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा बैकअप।
उसके बाद यहाँ पे दूसरे नोड पे हमारा पेरिटी रहेगा दो सौ चौवन। उसके बाद हम लोग इसको सेव कर देते हैं। अब हम लोग कीपअलाइव की सर्विस को रिस्टार्ट कर देते हैं। तो कमांड यूज करते हैं system C T L restart keepalived. दूसरे नोड पे भी कर देते हैं। अब हम लोग आईपी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी आईपी आ गई है, वर्चुअल आईपी आ गई। अब हम लोग क्लाइंट को ये आईपी देंगे। तो दोबारा चलते हैं क्लाइंट पे, इसको अनमाउंट कर देते हैं। अब हम लोग दोबारा माउंट करते हैं। तो कमांड यूज करते हैं mount hyphen T glusterfs. उसके बाद यहाँ पे हम लोग आईपी डालेंगे one ninety two one sixty eight fifty six one one zero. उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम का नाम रेप वॉल वन। उसके बाद हम लोग माउंट करते हैं। तो ये देखिए हमारा माउंट हो गया। अब वेरीफाई कर लेते हैं। ठीक है, ये हमारा माउंट हो गया। अब इस फोल्डर के अंदर में चलते हैं, cd। अब डेटा वेरीफाई कर लेते हैं। तो ये हमारा डेटा है। अब हम लोग इसके अंदर में फोल्डर क्रिएट कर देते हैं, वेरीफाई कर लेते हैं। तो ये हमने दो फोल्डर क्रिएट किया है। अब हम लोग दोनों सर्वर में वेरीफाई कर लेते हैं। तो हम लोग चलते हैं पहले नोड पे, cd storage rep, यहाँ पे ls करते हैं। ये फोल्डर आ गया हमारे दोनों। अब हम लोग क्या करते हैं, एक नोड को डाउन करेंगे और क्लाइंट पे हमारा ये माउंटेड रहना चाहिए। तो हम लोग पहला नोड को डाउन करते हैं, इनिट 0, ये हमारा पहला नोड डाउन हो गया। अब हम लोग चलते हैं क्लाइंट पे, यहाँ पे ls करते हैं।
तो ये देखिए ये हमारा माउंटेड है। और आप वर्चुअल आईपी देखोगे तो सेकंड नोड पे हमारा ऑटो आ गया है। तो यहाँ पे वेरीफाई कर लेते हैं आईपी है, ठीक है। ये देखिए ये आईपी हमारा यहाँ ऑटो स्विच हो गया है। ठीक है दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।